हेलो एवरिवन कैसे हैं आप सब मैं हूँ आपका अपना निजी सलाकार अमितराश शर्मा और आप देख रहे हो यूदरियल वीडियो के स्टार्टिंग में ही आपको बता देता हूँ कि अगर आप इस प्लान के eligibility criteria और benefit का illustration चाहते हैं simple शब्दों में तो आपको पहला part इसका देखना होगा जिसका thumbnail आपकी screen के उपर है ये वीडियो आपको life insurance playlist या वीडियो के end card में इसका link मिलेगा आप जाकर के देखिएगा तो अब आगे बढ़ने से पहला आपको पताना चाहता हूं कि चैनल पे हर एक वीडियो आपके सुझाव और प्रशन के अनुसार आती है अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करके all notification bell पे click कर लेंगे तो इससे जो भी वीडियो आपके प्रशन के अनुसार आएगी या latest information आएगी वो आपको समय पे मिल जाएगी तो सब कुछ समझने के लिए शुरू करते हैं एक्जामपल से 30 साल की उमर ले लिए हमने श्रीमान एक्स वाई जैट की और यहां पे जो प्रिमियम रेट है 30 साल की उमर पे एक हजार रुपे के सम अशौड पे 23 रुपे 17 पैसे पेगरने होंगे तो उस हिसाब से 2.3 एक साथ प्रतिशत होगा दस लाग का सम अशौड ले लिया पॉलिसी टम है यहां पे सौ मेंसे घटाएंगे एंट्री एज चो 70 साल का पॉलिसी टम होगे क्योंकि होल लाइफ का प्लान है होल लाइफ का वरिस में रहता है प्रिमियम पेमेंट हमने ले लिया 20 साल का तो सालाना प्रिमियम जाएगा यहां पे 23,170 रुपे अब माल लीजिए कि स्रीमान एक्सवाई जैड ने यहां पे 6 साल लगाता है प्रिमियम पे करा और उसके बाद इनका मन करता है कि मैं पॉलिसी का खत्म करดूं स्रेंडर करदूं तो ऐसे में यह जब तक 6 साल तक लगाता प्रिमियम पे कर रही होंगे तो 1,49,20 रुपे पे कर चुके होंगे और पॉलिसी का नियम कहता है कि दो साल लगाता है प्रिमियम पे करने के बाद मैं अगर किसी को पालिची कर देते हैं टोटल पेड़ प्रिमियम में जो बेसिक प्रिमियम होता है इस प्लान के अंदर लोडिंग चार्ज को भी इंक्लूड किया गया है और उसके बाद में इसमें एड किया गया है गारंटेड कैश ऑफ अक्यौर्ड पेड़ एडिशन अब यह गारंटेड कैश सरेंडर वैल्यू फेक्टर को समझ लेते हैं पहले साल पर कोई नहीं है निल वैल्यू मिलेगी दूसरे साल पर तीस प्रतिशत जितना प्रिमियम हम पे करेंगे उसमें तीस प्रतिशत निकाल लेंगे तो जो भी प्रिमियम पे किया होगा उसका 35 प्रतिशत निकाल लेंगे 4 से 7 साल हम 6 साल पर surrender कर रहे हैं यहां पर तो 50% premium का हमें यहां पर मिलेगा और उसके साथ में accurate guaranteed edition अगर चुना होगा तो लेकिन हमारे example में हमने नहीं चुना है तो हमें नहीं मिलेगा तो 1,49,020 रुपे का अगर हम 50% यहां पर निकालेंगे राइट वो cash के रूप में मिल जाएगा आपके account में दूसर रहता है यहां पर premium offset यह दोनों ही example हमने समझे थे तो इस cases में केवल हमें जो premium pay किया होगा उस पर surrender value apply होके मिल जाएगा और premium offset को भी हमने पहले ही part में आप उदारन के साथ में समझाया था तो वो part आप जाके जरूर देखेगा और बाकि अगर आप paid up edition लेंगे तो वो आपको मिली जाएगा अब हम यहां पर जान लेते हैं कि अगर हम आठवे साल पे जाके आठ साल के बाद में जाके surrender करते हैं policy को तो यहां पर क्या होगा पहले साल पर दूसरे साल पर और चार से सातवे साल तक तो हमें समझ में आ गया कि कितने प्रतिशत मिलेगा आठवे साल पे surrender करेंगे उसके बाद करेंगे तो क्या होगा यहां पर लिखा minimum of तो मतलब यहां पर दो यहां पर रेशो आएगा वो यह फिर जो 90% लिखा हुआ है यह यह multiply के जाएगा दो तरीके से मतलब पहला तो यह रेशो हो गया जिसमें 50% एड करके हम निकाल लें प्रीमियम का निकालेंगे फिर 90% अगर चूस किया होगा तो इस प्लान के अंदर आपको लोन की फैसिलिटी नहीं मिलती है मतलब प्लान लेंगे आप सोचा आगे चलके लोन ले ले तो आप नहीं ले पाएंगे अब सरेंडर के के इसमें श्रीमान एक्स बाइजी को लग रहा है लॉस आव बोलने के रिड्यूस पेड़ पॉलसी का बैनेफिट है जी बिल्कुल अगर आप दो साल लगाता है प्रीमियम पे कर लेते हैं उसके बाद अगर आगे चलके प्रीमियम नहीं पे कर पाते हैं तो अब अपनी पॉ पॉलसी का बैनेफिट जानने के लिए किस चीज़ की जरूवत पड़ेगी यहां पर रिड्यूस पेड़ पॉलसी फैक्टर की हमें यहां पर जरूवत पड़ेगी ठीक है और हमने एक्जामपल क्या लिया था कि 6 साल तक लगातार यहां पे प्रीमियम स्रीमान एक्स वाइ कितब दैद बैनेफिट मिलेगा उसके साथ अक्योड पेड़ पेड़ेशन अगर बॉनस ऑफशन नंबर 3 चूस किया होगा जो कितब परचेश पेड़ पेड़ेशन तो हमें यहां पर जानना होगा रिड्यूस पेड़ फैक्टर वह क्या है इसके अंदर जितना प्रिमियम आप पे कर चुके हैं बेस पॉलसी के लिए प्लस लोडिंग चार्जिस उसमें से आप डिवाइड कर देंगे जितना प्रिमियम आपको पे करना था तो दस लाग का हमारा इहां पर समा शौड ऑन मिचॉरिटी है मतलब यह शौड शौड बैनेफिट है इसी को रिड्यूस क हमें के दौरान हमें 4,63,400 रुपे पे करने थे अब हम यहां पर क्या करेंगे 1,49,020 का भाग दे देंगे 4,63,400 तो सुन्य देसमलब 3 हमारे यहां पर रिड्यूस पेड़ अप पॉलसी फेक्टर आ जाएगा तो यहां पर रिड्यूस पेड़ अप डैद बेनिफिट क्या ह होगा तो वह एड़ हो करके मिल जाएगा सेम चीज़ अपलाई हो जाएगे रिड्यूस पेड़ अप मिचॉरटी के केस में भी पेड़ अप एक्टर का मल्टिप्लाई कर दिया जाएगा समाशॉड ऑन मिचॉरटी पे अगर बॉनस ऑफशन नमबर 3 चूज किया होगा जो क किया जाएगा और जब पलसी रिड्यूस पेड़डाप पलसी हो जाएगी तो किसी भी तरीके का जो रैडर है वो अक्टिव नहीं रहेगा औरfounder प्लसी को भी सरेंडर किया जा सकता है इसका फैक्टर होता है वो आपको कमप्नी से पताच चलेगा बाकि अगर अगर आप ये